Assalamoalaikum, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बना रही हूँ red sauce pasta. तो इसके लिए सबसे पहले pasta को बॉईल करेंगे। तो यहाँ पे बॉइलिंग वाटर लेना है, पानी बिल्कुल खौलता हुआ होना चाहिए, उसमें pasta को बॉईल करेंगे। इसमें मैं डालूँगी नमक दो से ढाई टेबल स्पून और pasta डालेंगे डेढ़ कप। मेरे पास पैने pasta है। और अब pasta डालने के बाद टाइम नोट कर लेना है। इसको बाय the clock आठ से दस मिनट ही रखना है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा ओवर कुक हो जाएंगे। तो साथ में मैंने डाला है एक टेबल स्पून तेल ताकि ये स्टिक नहीं हो आपस में। इसे स्टर करेंगे और इसको आठ से दस मिनट पकाएंगे। तो ये देखें, इसे दस मिनट हो गए हैं बॉईल होते हुए और अब मैं इसे स्ट्रेन कर लूँगी। तो ये छान लिया है और ये जो छना हुआ पानी है इसको फेंकना नहीं है, इसमें से थोड़ा पानी काम आएगा सॉस बनाने में। और दूसरी तरफ ये जो pasta है इसमें एक टेबल स्पून तेल डालेंगे और इसे इस तेल को इस pasta में मिक्स कर देंगे ताकि ये जो pasta बॉइल्ड pasta है आपस में स्टिक नहीं हो। अब रेड सॉस बनाने के लिए इसमें डालेंगे, पैन में लिया है एक टेबल स्पून तेल, इसमें डालेंगे डेढ़ टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन, साथ में डालेंगे एक छोटी प्याज जो कि बहुत बारीक कटी हुई है। और अब इसे सौते करेंगे हल्की आंच पर नरम होने तक। इसका कलर चेंज नहीं करना है, सिर्फ इसे नरम होने तक सौते करना है। और अब लहसुन प्याज सॉफ्ट हो गए हैं, कलर चेंज नहीं हुआ है। और अब इसमें डालेंगे ये दो टमाटर जिनको मैंने बॉईल किया और उनका छिलका निकाल कर इनकी प्यूरी बना ली। तो ये दो टमाटर टमाटर की प्यूरी डालेंगे। और अब इसे तेज़ आंच पर मुसलसल चलाते हुए भूनना है कि पानी टमाटर का पानी खुश्क हो जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह दस से बारह मिनट मैंने मुसलसल इसे तेज़ आंच पर चलाया और ये देखें इसका पानी रिड्यूस हो गया है। और अब ये तैयार है इसकी ग्रेवी। इसमें मसाले ऐड करेंगे कुछ सूखे। इसमें डालेंगे आधी टीस्पून नमक, आधी टीस्पून चिली फ्लेक्स, आधी टीस्पून चिली पाउडर और आधी टीस्पून कुटी काली मिर्च फ्रेशली ग्राउंड की हुई। और इसमें डालेंगे Oregano एक टीस्पून। इसे स्टर करेंगे। साथ में डालेंगे tomato केचप एक टेबल स्पून डालेंगे। अगर tomato केचप नहीं है तो आधी टीस्पून चीनी डाल लें और इन सब मसालों को अच्छा स्टर कर लें एक बार। और इसके बाद इसमें pasta शामिल कर देंगे। और pasta डालने के बाद इसमें जिस पानी में pasta उबाला था वो ज़रा डाल देंगे। तो मैं वन फोर्थ कप ही डाल रही हूँ इसमें। और ये डालकर इसे हल्के हाथ से स्टर करेंगे। और उसके बाद ये सर्व करने को तैयार है। चाहें तो इसमें ऊपर से चीज़ ग्रेट करके भी डाल सकते हैं या फिर इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो ये ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। तो red sauce pasta बनकर तैयार है, इसे डिश आउट करेंगे।
अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। And please do subscribe my channel. Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।